हेलो फ्रेंट्स आज मैं आपको 2019 की आफटर ये एक romantic movie explain करने वाला हूँ किसी एक सही person से मिलने के बाद आपकी life किस तरह से change हो सकती है आपका जो पुरा believe system जो गलत था ये सही कोई बना सकता है तो यही इस premise को लेकर आज की movie आती है अपटर ये movie एक novel पर based है और इसका second part भी अब आ चुका है और जब ये available होगा तब हम इसे भी करेंगे तो चलिए इस movie को explain करना start करते है इस movie की जो story है यह हमारी main character जिसका नाम अदा है Tessa यह हमें सुना रही है Tessa हमसे कहती है कि जब मैं hardin से मिली तब से मेरी पूरी life change हो गई इसके बाद हम देखते है कि Tessa का high school खतम हो चुका है college के लिए वो अलग शहर जाना चाहती है उसकी mother उसके लिए बहुत ही worried है पर फिर भी अपनी mother को उसने मना ही लिया है Tessa का एक boyfriend भी होता है Tessa को उसके नए college छोड़ने के लिए उसकी mother और उसका boyfriend यह दोनों फिर जाते है Tessa college को hostel में रहने वाली होती है जब वहाँ उसकी mother पहुचती है तो Tessa की roommate सोहा होती है Tessa की roommate जब उसकी mother देखती है तो उसे बहुत ही गलत लगती है यह roommate भी Tessa से बात करती है और कहती है कि हम दोनों बहुत ही मज़े करेंगे without ID उसे club में भी वो लेकर जा सकती है mother को यह बहुत ही bad influence लगता है वो directly Tessa को बाहर बुलाती है mother कहती है कि तुम यहाँ नहीं रह सकती हम room change कर वालेंगे Tessa कहती है कि प्लीज ऐसा कुछ भी मत करो तुम मुझपर believe करो मैं कभी भी कुछ भी गलत चीज़े नहीं करने वाली mother Tessa को कहती है कि सिर्फ तुम्हारा study important है इसी पर तुम्हें focus करना है Tessa भी हाँ कहती है और उसकी बाद उसकी mother चली जाती है Tessa का boyfriend भी डर रहा होता है क्योंकि आप वो एक दूसरे से मिलनी पाएंगे तो उनकी relationship का क्या होगा Tessa फिर से अपने room में आती है उसकी roommate उसे पुछती है क्या कई बाहर चलना है पर Tessa अब मना कर देती है Tessa ने अपने साथ बहुत सारे books वगरा लाये है उसकी friend कहती है कि इतने books कोन लाता है Tessa बोलती है कि मैं bookish हो मैं आमेज अपने class में जाती है वहाँ उसका एक friend बनता है जिसका नाम होता है Landon Tessa economics के class में गई होती है पर actual में उसे English पढ़ना होता है पर English पढ़ने से उसे अच्छी से job नहीं मिल सकेगी वो कहती है कि तुम यहां क्या कर रही हो उसे जाने के लिए कहती है पर Hardyn उसके roommate का फ्रेंड है टेसा को पहरे लगता है कि उसके roommate का बॉइफेंड होगा पर उसके roommate कहती है कि हम दोनों सिर्फ friends है आज Hardyn और Tessa के roommate यह दोनों पार्टी में जाने वाले हैं, तैसा पार्टी में जाने के लिए मना करती है, पर हार्डीन भी कहता है, कि तुम्हें देखकर में पार्टी में तुम्हें इमेजीन भी नहीं कर सकता, तैसा एक बूक पढ़ रही होती है, हार्लिंग इसका स्पोयलर देखकर वहां से चला जाता है रेसा बहुत सारा study करती है हमेशा उसके friends को party में जाते हुए मज़े करते हुए दिखती है एक दिन उसकी friend उसके पास आती है और कहती है कि आज party है मेरे साथ तुम चलो रेसा भी इस बार रेजिस्ट नहीं कर बादी और party में चलने के लिए ready हो जाती है इस party में ह हार्डीन भी आया हुआ है दिखता है टेसा आपने friend के साथ हार्डीन के पास बैठती है सब drink कर रहे होते है पर टेसा डिंक नहीं करती फिर भी उसके friend उसे एक छोटा सा पेक बना कर दे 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 थे है इसके बाद यह game खिलने लग जाते है यह जो game है यह truth and dare का game है टेसा का साता है तो टेसा truth choose करती है एक लड़की उसे बुछती है कि ऐसा एक weird place बता जहां पर तुम intimate हो चुकी होगी टेसा uncomfortable हो जाती है सबको पता चल जाता है कि टेसा अब तक किसी के साथ भी intimate नहीं हुई है इसके बाद वो टेसा को dare देते है टेसा को कहते है कि हार्डीन को से kiss कर पड़ेगा हार्डीन उसके पास जाता है पर टेसा कहती है कि यह stupid game में नहीं खेलने वाली यह कैकर पहार निकल जाती है उसे फिर उसका boyfriend का उकौलत है आज उसके boyfriend से वो बात करने वाली थी पर वो इस party में आई है इसी वज़े से वो बात नहीं कर पाई उसके boyfriend को party का आवा नहीं की है एक दूसरे के पास आकर एक दूसरे को किस करने ही वाले होते है तभी टेसा कहती ही कि यह गलत है और वहाँ से चलने जाती है टेसा एक्चुल में हार्डीन से बहुत ही अट्रेक्टेड होती है नेक्स दिन लिटरेचर के क्लास में हार्डीन और टेसा यह दोनों होते है इस क् बुक के बारे में discussion स्टार्ट होती है तो Hardin से बूचा जाता है Hardin की बातों से हमें यहाँ पता चलता है कि वो पैर वब बिलीव नहीं करता पर टेसा की बिलीव जरा अलग है इन दोनों की viewpoints में यहाँ जरा conflict हो जाती है टेसा Hardin से बहुत ही चिट जाती है अपने फ्रेंड लैंडन के साथ यह पाहर निकलती है यह उससे कहती है कि कैसा लड़का है ऐसे कुन बात करता है लैंडन और Hardin एक्चुल में related है Hardin के फादर और लैंडन की मदर इन दोनों में अब शादी होने वाली है इसके बाद यह stepbrothers बन सकते हैं यहां हमें पता चलता है कि Hardin चांसलर का बेटा है नेक्स इन में हम देखते है कि टेसा अपने फ्रेंड के साथ बाहर आई हुई होती है उसकी फ्रेंड एक टैटू बनवा रही है उसकी फ्रेंड उसे कहती है कि तुम भी टैटू बनवा सकती हो पर टेसा कहती है कि अगर मेरी मदर को पता चला तो उज़े मार ही डालेगी उसकी मदर हमेशा सी उसकी लाइफ प्लान करती आई है उसका जो बाइफ्रेंड ने यह उसकी मदर नहीं चूस किया है टेसा इससे frustrated है पर वो अपने मदर की सब बाते मानती है नेक्स डेम देखते है कि टेसा जब कैफे में होती है तो उसे hardin फिर से मिलता है वो टेसा से कहता है कि मैं तुम्हारी roommate का friend हूँ हम कभी न कभी तुम मिलने वाले ही है तो तुम मुझे ignore नहीं कर सकती वो उसका friend बनना चाता है वो टेसा से कहता है कि चलो मैं तुम्हें एक place दिखाना चाता हूँ टेसा पहले मना करते थी है पर फिर अपना mind change करती है hardin फिर उसे एक जंगल में लेकर जाता है यहाँ पर वो चलते जाते है और एक lake के पास आजाते है टेसा को एक बहुती beautiful लगता है hardin अपना shirt उतारता है और lake में कोच जाता है वो टेसा को भी बुलाता है टेसा पहले मना करती है क्योंकि उसके पास कपड़े नहीं है और hardin कहता है कि तुम मेरा shirt पहन सकती हो पानी में आकर टेसा hardin से बोचती है कि तुम इस world में किस से सबसे जादा पयार करते हो hardin कहता है कि यह answer तो easy है मैं सबसे जादा अपने आप से ही पयार करता हू hardin टेसा से पुछता है कि तुम्हेरे boyfriend का नाम क्या है टेसा कहती कि उसका नाम Noah है वो high school में है हार्डिन पूछता है कि तुम्हें पाने के लिए उसने ऐसा क्या किया, ऐसा कहती है कि वो बहुत ही नाइस है, हार्डिन कहता है कि नाइस का यह दूसरा मिनिंग बोरिंग है, हार्डिन फिर उसे कहता है कि सास लो और यह दोनों underwater चले जाते हैं, यह उपर आते हैं, तो भी फ्रेंड्स नहीं रह सकते इसके बाद ये दुनों इक दूसरे को किस कर लेते हैं ये पूल से बाहर आते हैं और हारीन टेसा को टच करने लग जाता है कुछी सेकंड्स में उसे टच करना वो बन कर देता है टेसा उसे पूछती है कि तुम स्टॉप क्यों हो गए हारीन कहत हारीन के फ्रेंड्स फिर वहां जाते हैं इससे जड़ा ऑकवर्ड मेसुस होता है और टेसा को लेकर वहां से चला जाता है और टेसा बहुत नहीं करने वाला वो डेटिंग पर बिलीव नहीं करता है टेसा को बहुत गुसा आता है और वहाँ से चली जाती है राद में फिर से उझे हार्डीन के सबने आते है नेक्स दे आता है तो टेसा का बॉइफ्रेंड उसे मिलने के लिए आता है टेसा इसे देख कर बहुत ही खुश होती है आज राद जंगल में एक wildfire है जहाँ सब लोग party के लिया आते है टेसा और उसके boyfriend भी बहाता है यहाँ पर सब लोग फिर एक game खेलने लग जाते है यहाँ पर Hardin भी आया है एक लड़का टेसा से बत्तमीजी करता है और पीछे नहीं हट रहा होता Hardin को उससा आता है वो इस लड़के को बहुत मारता है रात में हम देखते हैं कि टेसा को boyfriend आज रात उसके साथ ही रुखता है boyfriend सो जाता है तो भी टेसा को उसके friend Landon का message आता है हमें पता है कि Landon और Hardin एक ही घर में रहते है आज Hardin और उसके father का बहुत बड़ा जगड़ा हुआ है Hardin बहुत ही हर्ट है इसलिए Landon टेसा को उसके पास बुलाता है Landon टेसा को सब कुछ situation बताता है जब Hardin और उसके father की fight हुई थी तो टेसा का नाम भी आ चुका था Hardin और टेसा की बीच में जोसब हुआ था इसी वज़े से Hardin ज़रा अफसेट है टेसा फिर Hardin के पास आती है Hardin केता है मेरे फादर फिर से शादी करने वाले है यह उससे सही नहीं लगता उसकी मदर लंडन में है और उसके financial situation बहुत ही खराब है और फिर भी उसके फादर किस तरह से जी सकते है आज Hardin ने बहुत सारी दारू भी भी होती है Hardin गुस्से में दारू की बॉडल तोड़ देता है टेसा उठाने लग जाती है तो इसके हाथ पे चोट आ जाती है Hardin जल्दी से उठकर उस पर मलम पट्टी विगरा करता है वो टेसा को कहता है मैंने तुम्हारे साथ जो भी सब किया इसके लिए मैं बहुत ही सौरी हूँ Hardin कहता है कि मैं गलत था मुझे लगता था कि मुझे डेटिंग नहीं करने चाहिए पर वो अब टेसा से मिल चुका है तो उसे टेसा के साथ ही रहना है Hardin फिर टेसा को अपने रूम में लेकर जाता है यह दोने एक दूसरे को किस करते है कडल करते हुए ही रात में सो जाते है सुबा जब टेसा उठती है तो उसके बॉइफरेंड के उसे बहुत सारे कॉल आया हुए होते है टेसा जल्दी से अपने बॉइफरेंड के पास बोशती है तो उसका बॉइफरेंड उसे बुशता है कि आचानक से रात में तुम कहा चली गई थी आइसा कहती है कि मेरे एक फ्रेंड को help की ज़रूरत थी है उसका boyfriend उसे पूछता है कि ऐसा कुन सा फ्रेंड था इन दोनों में बाती हो रही होती है तब ही hard in वहा जाता है आइसा का boyfriend सब कुछ समझ गया है वो गुस्सा होकर वहाँ से चला जाता है टेसा का ये boyfriend उसका best friend भी है वो बच्वन से लेकर आज तक एक दूसरी के अच्छे friends रहे है उसका अपने boyfriend से break up होता है तो उसे बहुत ही बुरा लगता है एक दो दिन वो किसी से भी बात नहीं करती इसके बाद हम देखते हैं कि टेसा हार्डिन से मिलने के लिए आती है ये दोनों rooftop पर बात करते हैं टेसा हार्डिन से कहती हैं कि वो मेरा बहुत ही अच्छा friend था पर तुम उससे बहुत ही ज़ादा हो तुम मेरे life का एक बड़ा part बन चुके हो ये दोनों एक दूसरे के साथ हैंग आउट करने लग जाते हैं अलग-अलग जगा जाते हैं एक दिन जब ये लाबरेरी में होते हैं तो लाबरेरी ग्लोज होने के बाद भी यही वो छुप जाते हैं हार्डिन टेसा को एक romantic book पढ़कर सुनाता है इनकी relationship बहुत ही अच्छे से चल रहे होती हैं एक दिन टेसा और हार्डिन टेसा के ये room में make out कर रहे होते हैं तब टेसा की मदर वहाँ जाती है टेसा की मदर टेसा से बहुत निनारा से उसे कहती है कि तुम्हें पढ़ाई करने के लिए यहां बेजा था तुम ये सब क्या कर रही हो टेसा कहती है कि तुम गलत समझ रही हो मदर उसे कहती है कि अभी क्या भी तुम उसे break up कर लो टेसा ये करने के लिए मना कर देती है टेसा की मदर उसे कहती है कि अगर तुमने मेरी बात नहीं मानी तो तुम्हारे पैसे वगरा सब कुछ में बन कर दूंगी पर Tessa अभी भी ये मानने के लिए रेडी नहीं है नेक्स डे Tessa Hardin को एक जगा पर लेकर आता है उसे कहता है कि मेरे फादर की फ्रेंड की ये जगा है उसके फादर की फ्रेंड एक आर्टिस्ट है और वो अलग कंट्रे में रह रही है उसका एगर है पर कभी वो इसे विसिट नहीं करती Hardin Tessa को कहता है कि हम दोने यहां रह सकते है Tessa इसे लेकर सप्राइस्ट होती है Hardin कहता है कि मैंने सुना था कि तुम्हारी मदर तुम्हें सपोर्ट नहीं करने वाली इसी वाज़े से यह मैं अब रेंड करने वाला हूँ Hardin अच्छे से इस रिलेशन्शिप के लिए कमिट कर रहा है तो Tessa भी बहुत ही खुश होती है As a happy couple एक दूसरे को romantic stories पढ़कर सुनाते है Sunset देखते है अलग-अलग जगा पर जाते है एक दिन एक्वारियम में आयो होते है Hardin टेसा से कहता है कि कभी-कभी मैं believe नहीं कर पाता कि तुम मेरी life में हो वो Tessa से बहुत प्यार करने लग गया है उसे कभी-कभी लगता है कि टेसा को deserve नहीं करता पर Tessa उसे चूप कराते थी है उसे कहती ही कि ऐसा कुछ भी नहीं है उसके बाद हम देखते है कि Hardin के father की marriage का आज दीन आता है उसके father एक बड़ी party रखते है Hardin बहुत uncomfortable महसूस करता है पर उसे फिर भी वहाँ आना पड़ता है उसे support देने के लिए टेसा भी उसके साथ आती है टेसा Hardin के father से मिलती है उसे वो बाते करने लग जाती है Hardin के father टेसा से पुछते है किस subject में तुम master's कर रही हो टेसा कहती है कि मैं economics में कर रही हूँ पर actual में उसे literature में interest है Hardin के father कहते है कि अगर तुम्हें financial stability चाहिए तो मेरा एक friend है जिसकी publishing company है यहाँ पर तुम काम कर सकती हो टेसा को भी सुनकर अच्छा लगता है इसके बाद यह सब dinner table पर बैठते है तो Hardin के father toast करते है उसके father कहते हैं बहुत सारे गलत चीज़े थी पर अब उनकी जो new wife है उनसे जब वो मिले तो सब कुछ सही हो गया उन्हें जिने का एक नया रास्ता अब मिला है Hardin के बारे में भी बहुत अच्छी चीज़े उसके father कहते है Hardin इस पर भी गुस्ता हो जाता है वो टेसा से कहता है कि जब मैं छोटा था तो मेरे father हमेशा से drink करते थे कभी भी अच्छे father वो नहीं थे अब वो अच्छे father वो नहीं थे अब वो अच्छे father ने बहुत सारे लोगों से पैसे भी लिये थे इसी वज़े से उसके mother को भी एक बार मार खाना पड़ा था उन्हें father को बहुत ही hate करता है father का टोक्स खतम हो जाने के बाद father Hardin से मिलने के लिए आते है Hardin अफसेट है और उनसे जगडाही करने वाला है तब ही टेसा उसे रोक लेती है यह दोनों फिर dance करते है जब घर बहुचते है तो पहली बार आज रात वो intimate हो जाते है इसके बाद next day हम देखते है कि टेसा अपने college में होती है तब ही उसे एक लड़की मिलने के लिए आती है जिसका नाम होता है Molly या Hardin की ही एक friend है टेसा से पुछती है तुम्हेरा boyfriend कहीं दीखनी रहा Hardin की friend को Hardin और टेसा की बीच में जो relationship है इसके बारे में पता नहीं है टेसा कहती है कि मैंने उसके साथ break up कर लिया है या Molly को पता चलता है कि टेसा और Hardin डेट कर रहे है इन दोन में बहुत ऑक्वड conversation होती है टेसा को यह बहुत ही अजीब लगता है शाब में जब वो घर पर होती है तब Hardin के mobile और message आते है Molly ने Hardin को उससे मिलने के लिए बुलाया होता है टेसा है messages देखती है और Hardin से कहती है कि वो तुम्हें क्यों बुला रही है Hardin कहता है कि तुम्हें से इग्नोर कर दो मैंने उससे reply भी नहीं किया है इसके बाद Hardin घर से बाहर निकल जाता है रात हो जाती है पर फिर भी वो घर पर नहीं आता टेसा को और डेडी शक है ही तो घर से बाहर निकलती है Hardin का एक friend उससे मिलता है टेसा उसे बुछती है कि Hardin कहा है वो friend उसे Hardin की location दे देता है टेसा उस restaurant में बहुत जाती है और वहाँ सब Hardin के friends वगरा है के पास वो बेटती है वो टेसा से बुछते है कि तुम अपने hostel के room में नहीं रह रही तुम कहां रह रही हो टेसा कहती है कि मैं और Hardin relationship में एक अलग जगा पर रह रहे है ये सुनकर मॉली को बहुत ही hard मेसुस होता है क्योंकि वो हमेशा से Hardin को पसंद करती थी ये टेसा को कहती है कि मैं सब कुछ जीसे पता नहीं है तब ही Hardin वहा जाता है Hardin को अब जानना है कि मॉली क्या कहना चाती थी Hardin टेसा को बाहर लेकर जाना चाता है पर टेसा यहीं रुकती है मॉली Hardin से कहती है कि अब ये जादा आगी चला जा चुका है मॉली फिर टेसा को सब कुछ सचच बता देती है वो कहती है कि जिस रात हम truth और dare खेल रहे थे तो वहाँ से चली गई थी तब हमने Hardin को एक dare दिया था वो टेसा को एक वीडियो दिखाती है जिसमें Hardin कहरा होता है कि वो टेसा को अपने पैर में गिरा सकता है टेसा को ये देखकर बहुत ही hurt मेसूस होता है टेसा के friends भी आया है वो सबसे कहती है कि तुम सब को पता था और फिर भी तुमने कुछ भी नहीं कहा Hardin उसके पीजे भी जाता है पर टेसा उसे कुछ भी बात नहीं करना चाती है Hardin उसे समझाता है कि मैंने तुमें जानने से पहले ये बेट लगाई थी Hardin उसे बताना चाता है कि उसे बहुत प्यार करता है पर टेसा वहाँ से चली जाती है टेसा हर्ट होकर फिर से अपने घर आ जाती है अपनी मदर से स्वारी कहती है टेसा की मदर हमेशा उसे जो चाहिए था वही टेसा से करवाती आ रही है तैसा की मधर कोई बुरा रगता है और वो भी तैसा को sorry कहती है इसके बाद टैसा अपने ex-boyfriend से मिलने के लिए आती है तैसा उससे कहती है कि कभी भी तुम hurt हो جाओ ऐसा मैं नहीं चाहती थी तैसा गा ex-boyfriend कहता है कि मुझे पता है कि तुम कुभी मुझे हट नहीं कर सकती है उसने टेसा को माफ कर दिया है वो कहता है कि हम बड़े होते हैं अपने आपको डिस्कावर करते हैं इसमें कुछ बूरी चीज नहीं है ये दोनों फिर से एक दूसरे के आच्छे फ्रेंड्स बन जाते हैं टेसा को भी पब्लीशिंग में कुछ करना है तो हर्डिन के फादर ने जो पब्लीशिंग कम्पनी कही थी वहाँ पर वो अपलाय करती है यहाँ पर वो सिर्ग भी हो जाती है टेसा फिर से अपने कॉलेज में आती है उसका येर अब एंड हो रहा है येर के एंडि में उनके literature class में उनस सब को essays लिखने होते हैं इसमें एक बड़ा सा लेटर हार्डिन ने टेसा के लिखा होता है जो अपने teacher को submit कर देता है teacher ये पढ़ती है और टेसा को दे देती है हार्डिन टेसा को जिस जगा पर पहली बार लेकर आया था लेक के पास वहाँ जाकर ये लेटर पढ़ने लग जाती है इसमें हार्डिन लिखता है कि मैंने बहुत सारे romantic novels पढ़े है इसमें हमेशा से लिखा था कि प्यार के बिना life बहुत ही अधूरी है हमारे अंदर जो भी damage है ये प्यार से सही हो सकता है मुझे हमेशा से लगता था कि ये सब गलत है कभी भी मैंने इस पर believe नहीं किया पर जब मैं तुमसे मिला तब से मेरी सब कुछ thinking change हो गए मैं अंदेरे में था तुमने मेरा हाथ पकड़ा और उजाले में मुझे लेकर गई मैं क्या था कि कभी भी मुझे पता नहीं था तुमने मुझे से पूचा था कि सबसे ज़ादा मैं किस से प्यार कर सकता हो अब उसका आंसर मेरे पास है वो Tessa से अपने आप से भी ज़ादा प्यार करता है वो Tessa से माफी मांगता है Tessa पढ़ती है और Hardin इसके पास आता है Tessa अब उसे माफ करती है यही मुवी एंड हो जाती है अगर आप कोई वीडियो अच्छा लगा तो फ्लीस वीडियो को लाइक कर दीचेगा बहुत सारी इस तरह की मुविज लेकर आते रहते हो तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर देजिए और बेल इंडुकेशन आइकों दबने में मत भूले हैं फिर से मिलेंगे और एक नहीं मुविज साथ तब तके लिए थाएंग्यों और आप अपने आपका ख्याल रखिये